दोस्तों, आज bollywood इंडस्ट्री में कई ऐसे कपल हैं जो अपनी केमिस्ट्री के लिए जाने जाते हैं और लोगों द्वारा ये कपल खूब पसंद किए जाते हैं और उन्हीं कपल्स में सबसे क्यूट कपल का नाम शुमार होता है अभिनेता Ranbir Kapoor और Alia bhatt का, जिन्होंने 14 अप्रैल को शादी रचाई थी। बता दें, शादी करने से पहले इन दोनों ने एक दूसरे को पाँच साल तक डेट किया था और रिश्ते को आगे बढ़ाते हुए आखिर में दोनों ने शादी रचाई, जहां इनकी शादी भी काफी धूमधाम से कराई गई थी और ये शादी Ranbir Kapoor के पुश्तैनी आर के हाउस में ऑर्गेनाइज कराई गई थी, जिनमें इनकी फैमिली और कुछ क्लोज फ्रेंड शामिल हुए थे, जिनकी कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर देखने को मिली थी और सभी ने इनकी शादी को खूब एंजॉय किया था। वहीं शादी के कुछ महीनों बाद ही अब ये जोड़ी एक बार फिर सुर्खियों की वजह बन गई है, वो भी अपने माता-पिता बनने की वजह से। जी हाँ, बता दें कि शादी के दो महीने बाद ही 27 जून को aliabhatt ने अपने प्रेग्नेंट होने की खबर अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए सभी को बताई, जिसमें उन्होंने अपने सोनोग्राफी की तस्वीर पर एक हार्ट लगाकर इंस्टाग्राम अकाउंट पर पोस्ट की थी, जिसमें आलिया और उनके पति रणबीर दोनों ही मौजूद थे और इनके सोशल मीडिया पर सितारों के साथ-साथ इनके फैंस ने भी इन्हें खूब बधाइयां दी थी। हालांकि अपने इस गुड न्यूज़ की वजह से इन्हें काफ़ी ट्रोलिंग का भी सामना करना पड़ा था, जहां काफ़ी लोगों का ये तक कहना है कि इतनी जल्दी aliabhatt प्रेग्नेंट कैसे हो गई। साथ ही कुछ का मानना है कि aliabhatt शादी से पहले ही प्रेग्नेंट थी, जिसके बाद से aliabhatt और Ranbir Kapoor अपने माता-पिता बनने की वजह से काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में आ चुके हैं, जहां अब aliabhatt का बेबी बम्प भी नजर आने लग गया है, जिनकी कई तस्वीर और वीडियोस में देखा जा चुका है। इसलिए धीरे-धीरे लोगों की एक्साइटमेंट बढ़ती जा रही है, तभी से लोग इनके आने वाले नन्हे मेहमान के इंतजार में हैं। साथ ही aliabhatt के घर वालों के साथ-साथ Ranbir Kapoor के घर वाले भी इनके नन्हे मेहमान का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि साल 2023 के शुरुआत में ही aliabhatt और Ranbir Kapoor के घर में ये नन्हा मेहमान आने वाला है, जिसके स्वागत के लिए इनके घर वाले काफी ज्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं। वेल, दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हैं aliabhatt और Ranbir Kapoor के आने वाले बच्चे को देखने के लिए? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही bollywood इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।